Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे anatomy and physiology of eye. तो जो हमारी आईज है उसकी डिटेल PHYSIOLOGY की स्टडी करेंगे as well as anatomical study करेंगे ये वीडियो लेक्चर में। तो शुरू करते हैं आज के लेक्चर में। Expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being one lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस करिए study material, test series, video lecture on app PharmaRocks. तो सबसे पहले समझते हैं about the human eye. The eye is our precious organ of sight and vision. Eye provides the vision by which we can see the world around us. मतलब कि आंखों को हम हमारी बॉडी का एक कीमती अंग मानते हैं। उसका रीज़न ये है कि जो आंखों के कारण जो है हम वो दुनिया जो है वो देख सकते हैं, because आंखें जो है वो हमें VISION प्रोवाइड करती है, दृष्टि प्रोवाइड करती है कि जिसके कारण हम जो है वो देख सकते हैं। तो हमारे आसपास जो भी दुनिया है, हमारे आसपास जो भी कुछ होता है वो सब हम देख पाते हैं। उसका रीज़न ये है कि हमें एक सेंस ऑर्गन प्रोवाइड किया गया है, दैट इज़ ए आई। इसी के कारण हम उसको प्रीसियस ऑर्गन कहते हैं कि हमारी बॉडी का जो कोई प्रीसियस ऑर्गन कोई है कि जिसके कारण हम देख पाते हैं, तो दैट इज़ ए आईज। तो special senses about the vision, that is a eye. तो eye contain the receptor for the vision and refracting system that focuses the light rays on the receptors in retina. तो ये एक जस्ट कॉन्सेप्ट है, अभी समझिए कि आंखों के कारण हम देख पाते हैं, तो उसके पीछे कोई रीज़न क्या है। तो आंखों के अंदर होते हैं ऐसे receptors जिनको हम कहते हैं PHOTORECEPTORS. ये PHOTORECEPTORS जो है वो हमें प्रोवाइड करवाते हैं VISION, because ये PHOTORECEPTORS जो है होते हैं Retina के अंदर, और Retina के साथ अटैच जो होती है OPTIC NERVE, वो ये PHOTORECEPTORS द्वारा जनरेट किए गए सिग्नल्स को हमारी OPTIC NERVE के थ्रू ब्रेन के सेंटर्स तक ले जाती है, और वहाँ पे जो VISION के जो सेंटर्स आए हैं वो जनरेट करते हैं VISION, जिसके कारण जो है वो हम देख पाते हैं। तो ये पॉइंट आपको अच्छे से याद रखना है कि जो आंखों के अंदर ऐसे receptors आए हुए हैं विजन्स के लिए, और वो रिस्पॉन्सिबल है VISION के लिए, और वो PHOTORECEPTORS होते हैं Retina के अंदर।
तो सबसे पहले आपको समझना है यहाँ पे EYE BALL के बारे में। तो आँखों के जो रचना है हमारी, ANATOMY है, उसके अंदर मेन जो कोई पार्ट है तो that is EYE BALL की यहाँ पे जो हम डायग्राम में देख रहे हैं that is our EYE BALL. तो EYE BALL जो है वो एक स्फेरिकल ऑर्गन है, मतलब कि स्फेरिकल, कि जो हम स्फेरिकल शेप कहते हैं, कंप्लीटली जो राउंड शेप, चारों बाजू से जो राउंड शेप होता है, कि जैसे कोई हम क्रिकेट बॉल देखते हैं, फुटबॉल देखते हैं, वॉलीबॉल देखते हैं, उसके जो शेप होते हैं that are a spherical shape. तो सेम ऐसे शेप का जो EYE BALL जो है वो हमारी बॉडी के अंदर अवेलेबल होता है and it houses the structure responsible for vision. Eyeball एक ऐसी रचना है हमारी बॉडी के अंदर कि उसके अंदर ऐसे अलग-अलग कंपोनेंट्स आए हैं कि जो हमें प्रोवाइड करवाते हैं VISION. तो VISION के लिए जो भी इंपॉर्टेंट अलग-अलग कंपोनेंट्स चाहिए, अलग-अलग जो पार्ट्स चाहिए, वो सभी ये EYE BALL के अंदर जो है वो प्रेजेंट है, जिसके कारण जो है वो हम देख पाते हैं। तो EYE BALL का लोकेशन कहाँ पे है? तो eyeball is located in a bony cavity within the facial skeleton. कि जब स्केलेटन सिस्टम की आप स्टडी करते हो उसमें भी जो फेशियल स्केलेटन जो हमारा होता है उसकी जो बॉनी कैविटी जो हम कहते हैं और बॉनी ऑर्बिट भी उसको कहा जाता है, वहां पे ये प्रेजेंट होता है EYE BALL. और EYE BALL जो है वो मेन तीन पार्ट के अंदर डिवाइड होता है। First part that is a fibrous, second is vascular कि जो कैरी करता है blood and blood vessels, and तीसरा जो है वो है उसके अलग-अलग इनर लेयर्स। तो ये तीन मेन पार्ट्स से हमारा EYE BALL जो है वो तैयार होता है कि एक उसके अंदर फाइब्रस, अ, लेयर्स होते हैं, फाइब्रस पोर्शन है उसका, एज वेल एज उसके अंदर उसके स्ट्रक्चर के अंदर इन्वॉल्व होते हैं अलग-अलग मसल्स जिसको सिलियरी बॉडी कहा जाता है। वास्कुलर सिस्टम भी उसके अंदर सेट होता है कि जो EYE BALL को प्रोवाइड करता है ब्लड, और उसके अलग-अलग लेयर्स वगैरह होते हैं। तो इस तरह से जो EYE BALL से ब्रेन तक का जो VISION का पाथवे है वो तैयार होता है। तो जब हमने नर्वस सिस्टम का लेक्चर आपको दिया था, उसमें एक हमने शुरुआत में जब ब्रेन के बारे में स्टडी करते और ब्रेन के जो अलग-अलग लोब्स के बारे में मैंने आपको समझाया था, तो उस वक्त मैंने कहा था कि जो पीछे का जो ये पोर्शन है उसको हम कहते हैं ओसीपिटल लोब। उसको हम क्या कर, कहते हैं? ओसीपिटल लोब। और ये ओसीपिटल लोब का जो फंक्शन है that is a vision.
कि vision के लिए जो सेंटर्स है वो आए हुए हैं ये ओसीपिटल लोब के अंदर। तो यहाँ पे देखिए ये वाले डायग्राम के अकॉर्डिंग टू यहाँ पे जो रीजन है वो बनेगा ओसीपिटल लोब। तो ओसीपिटल लोब तक ये इंपल्सेस किस तरह से आते हैं अबाउट द vision. तो अच्छे से आपको यहाँ पे समझना है कि ये जो है वो हमारा EYE BALL है कि ये लेफ्ट साइड का EYE BALL और ये राइट साइड का EYE BALL. अब समझो कि यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है तो ये ऑब्जेक्ट को हमारी आंखें जो है वो कैप्चर करती है, मतलब कि वो ऑब्जेक्ट में से आने वाली जो लाइट है वो लाइट के जो किरण होते हैं, लाइट के जो रेज होते हैं वो हमारी आंखों के अंदर एंटर होते हैं through the pupil and lens की जो आगे का जो पोर्शन है आंखों का कि जिसको हम कहते हैं Pupil, उसके बाद Lens का पोर्शन है और फिर यहाँ पे है Retina. अब ये Retina के पास अवेलेबल है PHOTORECEPTORS की, जो हमने आगे भी एक स्लाइड के अंदर देखा कि Retina के पास अवेलेबल है receptors. तो सबसे पहले तो क्या एंटर होती है vision के लिए? लाइट एंटर होती है। अब ये लाइट जो है वो हमारे Pupil और Lens के थ्रू वो लाइट जो है वो फोकस होती है Retina के ऊपर, और वहां पे जो PHOTORECEPTORS आए हुए हैं वो फोटो रिसेप्टर वो लाइट को कैप्चर करके वो लाइट को कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस के अंदर। इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस की जो हम कहते हैं इलेक्ट्रिकल सिग्नल, इलेक्ट्रिकल सिग्नल के अंदर वो कन्वर्ट होंगे। और ये सिग्नल अब ये पीछे की ओर आई हुई है जो OPTIC NERVE है, EYE BALL के पीछे आया हुआ ये OPTIC NERVE, ये इंपल्स इसको ले जाएगा हमारे ब्रेन की ओर। ये देखिए इस तरह से ब्रेन के ओसीपिटल लोब की ओर ये जो सिग्नल सब आते हैं, पहले तो लाइट ही एंटर होती है EYE BALL के अंदर, बट Retina के पास आए हुए जो हमारे PHOTORECEPTORS है, ये वर्ड खास आपको याद रखना है, फोटो रिसेप्टर। और ये फोटो रिसेप्टर में न्यूरॉन सेल्स होते हैं और वो होते हैं एक कॉन होता है और दूसरा रोड होता है, कि जो हम रोड एंड कॉन जो कहते हैं हमारे फोटो रिसेप्टर, कि वो वहां पे प्रेजेंट होते हैं और वो लाइट को कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिक सिग्नल में। तो लाइट कन्वर्ट हो गई इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स के अंदर, कि जो फोटो जो भी हमने देखा था उसके जो लाइट के जो रेस थे वो इलेक्ट्रिक सिग्नल में कन्वर्ट हो गए और वो electric signal left eyeball या फिर राइट EYE BALL दोनों में से तैयार हुए ये ट्रैवल करके पहुंचते हैं ये हमारे ब्रेन के ओसीपिटल लोब में, और वहाँ पे जनरेट होते हैं VISION, और जिसके कारण जो हम देख पाते हैं। तो ये इस तरह से ये पूरी जो है वो प्रोसेस होती है, और ये पूरी प्रोसेस जो हम कहें तो वो रियल टाइम होती है कि इतना इसका एक्यूरेसी है ये प्रोसेस के अंदर कि वो प्रोसेस होती रहती है रियल टाइम, या फिर हम कह सकते हैं लाइव, कि इंस्टेंटली कि जो आप जो भी हम देखते हैं वो रियल टाइम हमारा इमेजेस जनरेट होते हैं आंखों के अंदर, जिसके कारण तुरंत जिस समय जो भी चीज़ बनती है वो हम तुरंत देख पाते हैं बिकॉज ऑफ दिस स्ट्रक्चर, कि ये इतना फास्ट काम करती है ये सिस्टम कि जिसके कारण ये रियल टाइम हमें देखने को मिलता है। तो ये है एक पूरा pathway about the eye ball to brain regarding the vision. तो ये सब जो जनरेट होता है कि हमने अभी बात की कि रियल टाइम हमें लाइव जो भी हमारे आसपास बनता है वो सब हम देख पाते हैं, उसके लिए जो कंपोनेंट्स हमें हेल्प करते हैं आंखों के, तो वो है Cornea है। ये वाला रीजन आप देखोगे तो ये Cornea, उसके बाद Iris का जो पोर्शन है, फिर आप देखो तो Pupil है हमारी, Lens होता है, Retina, फिर Macula का portion, optic nerve, choroid and vitreous. तो ये सब मेन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स है हमारी आंखों के, हमारी आईज के, कि जो हमें प्रोवाइड करवाते हैं VISION. तो ये स्क्लेरा आप देख सकते हैं कि अलग-अलग ये जो है सब लेयर्स एक तरह से, एक तरह से क्या है, ये सभी कहे जाते हैं लेयर्स। तो लेयर्स में हम देखें तो Pupil भी एक टाइप का लेयर बनता है, सिलियरी बॉडी एंड मसल्स की जो एक तरह के यहाँ पे आए हुए मसल्स है, फिर वहाँ पे प्रेजेंट होता है फ्लूइड कि जिसको हम कहते हैं Vitreous बॉडी। यहाँ आंखों के जो अंदर के भाग में के लेयर के सिवा जो बाकी भाग जो बच जाता है वहाँ पे एक जेल लाइक फ्लूइड प्रेजेंट होता है, जेल लाइक मटेरियल, जिसको हम कहते हैं Vitreous बॉडी। फिर रेटिनल ब्लड वेसल की जो Retina और जो आंखों के जो हमारे कंपोनेंट्स है वहाँ पे ब्लड सप्लाई भी जरूरी है, उसके लिए ब्लड वेसल्स आए हुए हैं। यहाँ पे आप Retina देख सकते हैं, ये OPTIC NERVE है, Macula का पोर्शन। तो, तो अब मैं आपको समझा देता हूँ कि आंखों का जो फ्रंट व्यू है कि आगे से जब हम देखते हैं तो कहाँ पे कौन सा पार्ट अवेलेबल है। तो ये डायग्राम को आप अच्छे से समझिए, ये वाला जो है फ्रंट व्यू वाला, कि ये जो है वो Iris है।
तो Iris वाला पोर्शन कौन सा कि जो हमारी आंखों का ये जो कलर पोर्शन है, क्योंकि Pupil तो आपको पता ही है कि जो सेंटर में ये जो कम्प्लीटली ब्लैक और डार्क पोर्शन है वो हमारी Pupil है। बट Pupil के आसपास रहा जो पूरा एक लेयर है कि जो कलर प्रोवाइड करता है हमारी आंखों को, कि ये समझो कि जिस जो कलर का होगा वो टाइप की आपकी जो आंखें हैं वो बनती है कि लाइक किसी के ग्रीनिश शेड होता है, किसी का ये ये आइज के अकॉर्डिंग टू ब्लू कलर का शेड होता है आंखों का, किसी की ग्रे जैसी आंखें होती है, कोई कम्प्लीटली ब्लैक आइज होती है। तो ये अलग अलग जो आंखों का जो कलर बनता है that is due to the iris. फिर ये वाला पोर्शन यहाँ पे जो आप देख रहे हैं that is कैरंकल हम कहते हैं। फिर ये अपर आईलिड और लोअर आईलिड। तो आईलिड भी एक हम जो हमारी आंखों का प्रोटेक्शन का काम करती है कि जो कोई धूल है, मिट्टी है, डस्ट है या फिर जो भी कोई कचरा है वो आंखों के अंदर ना पड़े, उसके लिए, उसके एक प्रोटेक्शन के लिए अपर एंड लोअर आईलिड है। और ये जो स्क्लेरा कि जो कम्प्लीटली आप वाइट पोर्शन जो देख रहे हैं कि हमारी आंखों के अंदर जो वाइट कलर का जो पोर्शन होता है that is a sclera. तो ये डायग्राम आपको फ्रंट व्यू अच्छे से याद रखना है। अब समझते हैं सभी पार्ट्स को अब डिटेल के अंदर। तो सबसे पहले Iris की जो मैंने अभी ऑलरेडी आपको समझा दिया कि व्हाट इज द Iris, कि जो कलर पार्ट कि जो Iris का पोर्शन है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो कलर डायग्राम है उसको आपको अच्छे से समझना है कि वो है Iris. उसके बाद Cornea कि जो क्लियर डोम होता है ओवर द Iris, Iris के आगे की बाजू और कि ये Iris है और ये Iris के पोर्शन के आगे ये आप Cornea देख सकते हैं। तो ये वाला जो मैं अभी येलो एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूं कि Iris के कंप्लीटली सामने की ओर, a clear dome over iris, के Iris के आगे की ओर आया हुआ ऐसा क्लियर डोम जिसको कहा जाता है Cornea. फिर बात आती है Pupil की कि जो ब्लैक सर्कुलर ओपनिंग वो सभी को पता ही है कि जहां से लाइट जो है वो हमारी आंखों के अंदर एंटर होता है दैट इज अ Pupil. उसके बाद है नेक्स्ट दैट इज स्क्लेरा कि वाइट ऑफ योर आई, कि हमारी आंखों का जो वाइट पोर्शन वो बनता है हमारा स्क्लेरा। तो यहाँ पे देखिए ये स्क्लेरा दिखाया गया है कि Cornea के बाद वही लाइन के अंदर जो पूरा एक रीजन बनता है और जो वाइट कलर है वो है हमारे स्क्लेरा का रीजन। फिर आता है कंजक्टिवा। तो कंजक्टिवा क्या है, तो थिन लेयर है ऑफ ए टिश्यू जो कवर करता है entire front of the eye except the cornea.
मतलब कि Cornea को छोड़ के सभी पार्ट, सभी रीजन के अंदर कंजक्टिवा जो है वो अपना एरिया जो है वो कवर करता है। तो आंखों के अंदर जब लाइट एंटर होती है तो उसका पाथवे क्या रहता है वो आप जान लीजिए। तो सबसे पहले समझो कि यहाँ से लाइट जो है वो आ रही है, तो लाइट के जो पाथवे के अंदर सबसे पहले कौन आएगा तो वो होगा Cornea. सबसे पहले क्या होगा तो Cornea नंबर वन पे होगा। Cornea के पीछे जो है आया हुआ है हमारा portion, that is a Iris. Iris और देख सकते हैं, और Iris के पास अवेलेबल है ये Pupil का रीजन। तो ये सेकंड नंबर दो में लिखूं तो Iris, फिर ये है हमारा नंबर तीन दैट इज ए Pupil. फिर Pupil के बाद आप देखो तो पीछे की ओर है नंबर चार पे ये Lens. तो लाइट जैसे एंटर होती है तो ये सब पहले शुरुआत की ये चार लेयर पास करके Lens जो है वो लाइट को फोकस करेगा और वो फोकस होगा ये Retina के पोर्शन में। तो ये Retina यहाँ पे जो ऑरेंज कलर का ये जो रीजन दिखाया है ये हमें वो Retina का है। फिर ये आप पिंक कलर का रीजन देख सकते हैं दैट इज Choroid, और पीछे की ओर यहाँ पे से जा रही है OPTIC NERVE. फिर ब्लड वेसल्स तो क्लियर ही दिखाई ही दे रही है, और ये Macula सिलियरी बॉडी की एक प्रकार के मसल्स है कि जो Lens की जो साइज है उसको एडजस्ट करते हैं। तो Retina, तो retina is a thin layer of tissue that lines the back of the eyes on the each side. यहाँ पे देखिए अभी जो मैंने समझाया आपको कि Retina, तो Retina का जो पोर्शन है वो हमारी आंखों के लिए मेन एक इम्पोर्टेंट पोर्शन हम कहते हैं कि Retina, कि Retina का इम्पोर्टेंस इसलिए है कि वो एक जो लेयर है Retina का, और ये पूरा जो Retina का जो लेयर है वहां पे प्रेजेंट होते हैं PHOTORECEPTORS प्रेजेंट होते हैं। तो इसी के कारण यहाँ उसका इम्पोर्टेंस काफ़ी है। And it is located near the optic nerve. Optic nerve के पास आया हुआ है ये पूरा Retina का region. And the purpose of the retina is to receive the light. अब Retina का पर्पस क्या है, Retina हमें क्यों दी गई है? तो retina is to receive the light, light को करेगा रिसीव कि जो हमारा Lens करता है focus, that lens has focus. कभी जो मैंने आपको प्रीवियस डायग्राम के अकॉर्डिंग टू जो बताया कि सबसे पहले लाइट जो इस साइड से आ रही है तो उसके मा-, ला-, अ, एरिया में सबसे पहले आएगा ये Cornea नंबर वन, नंबर दो पे है ये Iris का पोर्शन, फिर नंबर तीन पे है हमारी Pupil और नंबर चार पे है ये Lens. तो ये जो लाइट है ये चार लेयर पास करके जो है वो फोकस होगा Retina के ऊपर। तो Retina के कोई रीजन के ऊपर लाइट जो है वो अच्छे से फोकस होगी। तो ये जो लाइट जो को फोकस होगी तो वहाँ पे आए हुए जो PHOTORECEPTORS है convert the light into the neutral signals and send this signal on to the brain for visual recognition. कि Retina के पास जो अवेलेबल है PHOTORECEPTORS वो लाइट को कन्वर्ट करते हैं कि जब लाइट फोकस करके आई तो लाइट कन्वर्ट हो गई सिग्नल के अंदर ड्यू टू द Retina. किस तरह से हम कोई रिएक्शंस के तौर पे लिखे तो इस साइड लाइट थी, लाइट हो कन्वर्ट हो गई सिग्नल के अंदर, उसके लिए इन्वॉल्व कौन हुआ तो वो इन्वॉल्व हुआ Retina. तो Retina का इंपॉर्टेंस ये है कि अगर Retina के अंदर कोई प्रॉब्लम क्रिएट्स होते हैं तो आगे जाके पर्सन के अंदर प्रॉब्लम हो सकता है ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स जनरेट होने का, कि जो लाइट के सिग्नल जनरेट होते हैं और ये सिग्नल आगे जाके OPTIC NERVE के थ्रू ट्रैवल करके पहुंचेंगे ब्रेन के अंदर और ब्रेन आपका जो VISION है वो तैयार करेगा। बट समझो कि Retina का डिटैचमेंट हो चुका है, Retina का डैमेज हुआ है, Retina का किसी तरह से कोई डिफेक्ट हुआ है, तो आगे जाके ये सिग्नल्स जनरेट होने में प्रॉब्लम होता है। सिग्नल्स प्रॉपर कन्वर्ट नहीं हो गए तो OPTIC NERVE के थ्रू वो प्रॉपर अमाउंट में जो ब्रेन के सेंटर तक नहीं पहुंचेंगे और ब्रेन के सेंटर तक प्रॉपर अमाउंट में वो सिग्नल्स नहीं पहुंचेंगे तो VISION जो है वो पर्सन की कम हो सकती है। कि VISION कम हो जाना मतलब कि आपको थोड़ा डीम देखने को मिले, डीम VISION हो जाती है, कई बार ब्लर VISION हो जाती है, या फिर प्रॉपर डैमेज हो तो पेशेंट का जो और जो देखना कंप्लीटली बंद हो जाता है कि जिसको हम कहते हैं ब्लाइंडनेस। तो ये सब प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं। तो ये ANATOMY के साथ साथ जब कोई डिसीज या फिर डिसऑर्डर्स होते हैं वो भी आपको समझने चाहिए कि जिससे जो है वो आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर रहे। फिर इंपॉर्टेंट पार्ट हमारी आंखों का कि दैट इज ए Lens, कि Lens जो है वो हमारी आंखों के अंदर आया हुआ है और ये होता है क्लियर Lens. ये डायग्राम में देखिए कंप्लीटली क्लियर Lens जो है वो दिखाया है कि जब आपकी आंखें होती है प्रॉपर हेल्दी, तो हेल्दी आईज होती है तो Lens भी क्लियर होता है और जिसके कारण हमारी Pupil में से हम देखें तो Pupil में से आपको ये Lens का रीजन जो है वो क्लियर है, जिसके कारण Pupil हमारी कंप्लीटली दिखती है डार्क। बट जब वही आंखों के अंदर कैटरेक्ट होता है, मतलब कि कैटरेक्ट की जो हम कहते हैं मोतियाबिंद कहते हैं हिंदी में, तो कैटरेक्ट के अंदर क्या हो जाता है, Lens क्लाउडेड हो जाता है। Lens कैसा हो जाता है, क्लाउडेड। ये क्लाउडेड Lens के कारण आपकी आंखों की जो प्यूपिल्स है वो आप देखिए तो प्यूपिल्स के अंदर भी ये क्लाउडीनेस हमें देखने को मिलती है कि जो कंप्लीटली ब्लैक प्यूपिल्स थी उसकी जगह प्यूपिल्स भी हमें क्लाउडी देखने को मिलती है। बट प्रॉब्लम प्यूपिल्स का तो नहीं है, because pupils तो कंप्लीटली ट्रांसपेरेंट है, बट Pupil के पीछे रहा हुआ जो ये Lens है वो हो चुका है क्लाउडी और जो हमें देखने को मिल रहा है that is a Lens. तो क्या होता है कि Lens का जो फंक्शन होता है कि by changing its shape the lens changes the focal distance of the eye. के Lens का जो काम है कि Retina के ऊपर प्रॉपरली लाइट को फोकस करवाना। तो जब समझो कि कैटरेक्ट हो जाता है किसी पर्सन को तो ये क्लाउडी हो जाता है, तो लाइट के रेस तो उसमें से पास होंगे, फोकस भी कर लेगा, बट प्रॉब्लम ये होगा कि जो क्लियर इमेज जो है वो क्लियर फोटो लाइट जो जानी चाहिए उसके बजाय थोड़ी ब्लर लाइट ही जाएगी, जिसके कारण आपकी OPTIC NERVE भी वो ब्लर इमेज ही कैप्चर करेगी। जिसके कारण जब कैटरेक्ट होता है किसी पर्सन को तो उसकी जो VISION है वो डीम हो जाती है। आंखों के सामने जब जैसे बादल आ चुके हैं वैसे दिखता है, because problem है Lens का। जिसी के कारण आप देखिए कि जब मोतियाबिंद का ऑपरेशन किया जाता है तो उस वक्त ये जो Lens है वो चेंज कर देते हैं कि ऑपरेशन करके Lens, नया Lens वहाँ पे डालते हैं, जिसके कारण पर्सन की जो VISION है वो अब क्लियर हो जाती है, because पीछे के पोर्शन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम आंखों की आगे के साइड था और वो था about the lens in a cataract. तो it focus the light rays that passes through it and in order to create clear images of object that are positions at various distance. मतलब कि Lens ऐसा है कि जो एडजस्ट होता जाता है कि हमारी आंखों के जो क्लियर जो हमें दिखते हैं कि हम समझो कि आपकी आंखें कंप्लीटली हेल्दी है तो आप समझो कि किसी दूर के इमेजेस देखते हैं तो भी आपको क्लियर दिखता है, नज़दीक का देखते हैं तो भी क्लियर दिखता है, और वो भी रियल टाइम, वो भी रियल टाइम आपका अचानक से आप नीचे नज़दीक में देखते हैं, अचानक से आप दूर की साइड देखते हैं तो भी आपको कंप्लीटली क्लियर दिखता है, because ये Lens है वो ऑटोमेटिकली एडजस्ट होता है।
ये Lens क्या होता है, ऑटोमेटिकली एडजस्ट होता जाता है और ये Lens अपना फोकल डिस्टेंस जो है वो प्रॉपर अच्छे से सेट करता है, जिसके कारण Retina के ऊपर परफेक्ट जो है वो जो फोटो जो है वो कैप्चर होता है और वो सिग्नल्स Retina में से OPTIC NERVE के थ्रू जाते हैं ब्रेन के ओसिपिटल लोब की ओर, और जिससे हमारा क्लियर इमेज तैयार होता है। तो अब जान लीजिए OPTIC NERVE क्या है। तो OPTIC NERVE की जो हमने क्रेनियल नर्व्स के बारे में सीखा था उसमें से क्रेनियल नर्व नंबर टू है कि जो रिस्पॉन्सिबल है हमारी VISION के लिए। तो it, it is a second cranial nerve और cranial nerve number two. It is a second several pair of the cranial nerve की जो टोटल ट्वेल्व पेयर हमने सीखी थी क्रेनियल नर्व्स की, उसमें से दूसरे नंबर की OPTIC NERVE जो है वो रिस्पॉन्सिबल है फॉर the vision कि ये जो है वो सेंसरी न्यूरॉन है जो हम कहते हैं। कौन से टाइप की न्यूरॉन है? सेंसरी न्यूरॉन की, जिसका काम है सेंसेशंस को कैरी करना। और ये कौन से सेंसेशन ले जाती है कि जो हमारा ये Lens जब यहाँ पे Retina के ऊपर फोकस करता है लाइट को, तो ये लाइट कन्वर्ट हो जाती है आगे जाके, लाइट कन्वर्ट होती है इलेक्ट्रिक इम्पल्सिस के अंदर, और ये इलेक्ट्रिक इम्पल्सिस OPTIC NERV ले जाती है हमारी ब्रेन की ओर कि जहाँ पे जनरेट होता है इमेज। यहाँ पे देखिए retina, the job of the optic nerve is to transfer the visual information from the retina to the vision centres of the brain via electrical impulses. कि जो लाइट आती है वो Retina के अंदर रहे फोटो रिसेप्टर इलेक्ट्रिक इंपल्सेस के अंदर कन्वर्ट करेंगे और ये ये इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस को कैरी करेगा ये क्रेनियल नर्व नंबर टू की, जिसको हम कहते हैं OPTIC NERV, और उसको ले जाएगा ब्रेन के ओसिपिटल लोब की ओर और, और वहां पे जनरेट होगी VISION. फिर एक इंपॉर्टेंट पार्ट है आंखों का, that is Choroid. तो Choroid क्या है? तो Choroid एक प्रकार का वास्कुलर लेयर है। यहाँ पे देखिए Choroid की जो यहाँ पे ये डायग्राम के अकॉर्डिंग टू जो आप पिंक कलर देख रहे हैं कि आपको अच्छे से सब पार्ट समझ में आए, इसलिए ये डायग्राम के अंदर वहां पे जो पिंक कलर जो दिखाया गया है वो है Choroid का portion. It is also known as a choroidea और choroid coat is the vascular layer of the eye containing the connective tissue and lying between the retina and sclera. कि देखिए Choroid के अंदर की ओर देखें तो यहाँ पे है ये Retina है और बाहर की ओर देखें तो स्क्लेरा है, मतलब कि स्क्लेरा और Retina के बीच में ये पिंक पोर्शन आप दोनों साइड देख सकते हैं, that is a choroid. Choroid के बाद जाने सिलियरी बॉडी के बारे में कि सिलियरी बॉडी क्या है। तो सिलियरी बॉडी जो है एक टाइप के हमारे सिलियरी मसल्स है कि जो कंट्रोल करते हैं shape of the lens. Lens का जो शेप कंट्रोल होता है, क्योंकि जब लाइट को अच्छे से फोकस करनी होती है Lens को, तो वो हेल्प लेता है ये सिलियरी मसल्स के। तो सिलियरी मसल्स उसके साथ जो अटैच होते हैं, यहाँ पे देखिए ये जो Lens और Lens के साथ ये सिलियरी बॉडी के जो अटैच होते हैं वो Lens के एडजस्ट करते हैं शेप। वो क्या करके देते हैं, शेप एडजस्ट करके देते हैं Lens का। एंड सिलियरी एपिथेलियम वहाँ पे प्रेजेंट होता है कि जो प्रोड्यूस करता है एक्वियस ह्यूमर। तो यहाँ पे देखिए लिखा है एक्वियस ह्यूमर। तो एक्वियस ह्यूमर को सीक्रेट कौन करता है, तो सिलियरी बॉडी जो है वहाँ पे सिलियरी एपिथेलियम करके आए हुए हैं सेल, वो सेल सीक्रेट करते हैं एक्वियस ह्यूमर को। तो what is the aqueous humour? तो aqueous humour is a transparent watery fluid similar to the plasma. Plasma जैसा ही एक लिक्विड होता है, ट्रांसपेरेंट होता है और वो हमारी आंखों के अंदर आगे की ओर प्रेजेंट होता है, जिसको हम कहते हैं एक्वियस ह्यूमर। वो प्लाज्मा के जैसा ही होता है, बट वो के अंदर होता है लो प्रोटीन कॉन्सेंट्रेशन, उसके अंदर प्रोटीन कम अमाउंट में होता है। It is secreted from the ciliary body, a structure supporting the lens. कि अभी जैसे मैंने समझाया कि एक्वियस ह्यूमर का होना जरूरी है कि वो एक टाइप से आगे के जो पोर्शन है उसको करेगा लुब्रिकेट, कि यहाँ पे जो एक्वियस ह्यूमर प्रेजेंट है तो Pupil है, फिर ये Iris का पोर्शन है, Cornea है, कंजक्टिवा है, तो वहाँ पे जो एक लिक्विड प्रेजेंट होता है कि जो वहाँ पे लुब्रिकेशन भी देगा एज वेल एज जो न्यूट्रिशनल सपोर्ट चाहिए वो भी वो उसको मिलते रहेंगे। तो ये एरिया के लिए ये एक्वियस ह्यूमर का प्रॉपर अमाउंट में होना ज़रूरी है और वो जो है वो, अ, प्रोड्यूस भी होता जाता है और ज़रूरत पड़े वो जो है वो सिक्रेटरी कैनल्स के थ्रू आंखों के बाहर भी निकल जाता है। एक्वियस ह्यूमर की तरह दूसरा एक ह्यूमर है that is Vitreous humour, कि जो अभी मैंने कहा था आगे कि एक जेल लाइक स्ट्रक्चर होता है कि Vitreous body is the clear gel that fills the space between the lens and retina.
कि जो Lens का पोर्शन और उसके बाद ये Retina का पोर्शन, तो उसके बीच में जो ये पूरा एरिया जो पड़ता है कि जो मैं यहाँ पे इस तरह से ब्लैक कर रहा हूँ, तो सभी जगह पे ये जेल जो है वो प्रेजेंट है। और ये जेल मतलब कि Vitreous ह्यूमर, वो जेल का मतलब है Vitreous humour. It is often refers to as a vitreous humour और सिंपली द Vitreous भी उसको कहा जाता है। तो आंखों के अंदर जो प्रेशर होता है वो कंट्रोल होता है Vitreous humour as well as aqueous humours का जो प्रॉपर अमाउंट होता है उसके पर से, कि जिसको Intraocular pressure भी हम कहते हैं, वो भी आपको आगे समझाता हूँ। फिर एक पॉइंट समझ लीजिए Macula का, कि macula has a very high concentration of photoreceptors cells that detect the light and send signals to the brain which interpret them as a images. कि जो लाइट आती है वो अच्छे से फोकस होती है यहाँ पे Retina के ऊपर, और वहाँ पे जो पोर्शन आया हुआ है जिसको हम कहते हैं Macula, और Macula के पास बहुत ही हायर कॉन्सेंट्रेशन के अंदर अवेलेबल होते हैं PHOTORECEPTORS. तो PHOTORECEPTORS की जो स्पेशलाइज न्यूरॉन सेल है, PHOTORECEPTORS क्या है, तो एक प्रकार के स्पेशलाइज न्यूरॉन सेल ही है कि जो हमने ANATOMY ऑफ नर्वस सिस्टम में सीखा था कि ANATOMY ऑफ नर्वस सिस्टम में मेन एक स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होता है न्यूरॉन सेल्स। तो ये भी एक टाइप के न्यूरॉन सेल्स ही है स्पेशलाइज, कि जो रिस्पॉन्स करते हैं लाइट के बारे में, रिस्पॉन्स टू लाइट, और वो लाइट को कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस के अंदर। Their distinguishing feature is the presence of large amount of tightly packed membrane that contain the photopigment rhodopsin or a related molecules. अब ये जो PHOTORECEPTORS होते हैं वो PHOTORECEPTORS के एक प्रकार के न्यूरॉन सेल्स है, और उनके पास जो डिस्टिंग्विश फीचर जो हम कहें कि मतलब कि वो दोनों के बीच में जो डिफरेंशिएशन जो होता है वो होता है बेसिस ऑन अ पिगमेंट, कि टाइटली पैक मेम्ब्रेन और उसके साथ जो पिगमेंट प्रेजेंट है फोटो पिगमेंट जिसको हम कहते हैं वो होता है रोडोप्सिन। तो ये बाइपोलर रोड एंड कॉन्स होते हैं कि ये आप देख सकते हैं कि two type of cells in the retina that is cones, कि ये आप कॉन्स देख सकते हैं कि जो कॉन शेप के होते हैं and they are responsible for day time vision.
कि जब हमें दिन में अच्छे से दिखता है तो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं कॉन्स, और जो रोड्स होते हैं कि जो रोड शेप के जो होते हैं दूसरे न्यूरॉन सेल की जो रिस्पॉन्ड करते हैं अंडर द डार्क कंडीशन. इसी के कारण आप देखिए हमें अंधेरे में भी देखने को मिलता है और डे लाइट में भी हमारे VISION जो है वो होती है कि जस्ट थोड़े से जब अंधेरा होता है तब भी हम जो है वो देख पाते हैं आंखों से, तो उस वक्त ज़्यादा एक्टिवेट होते हैं हमारे रोड्स, एंड जब डे टाइम होता है तब रिस्पॉन्सिबल होते हैं कॉन्स। फिर आंखों के अंदर प्रेजेंट होता है ये LACRIMAL GLAND. तो lacrimal glands are pair exocrine gland कहे जाते हैं, one for each eye, found in most terrestrial vertebrates and some marine mammals that secretes the aqueous layer of the tear film. कि जो हम आंखों के आंसू कहते हैं तो ये कहाँ से सीक्रेट होते हैं, तो that is a lacrimal gland में से सीक्रेट होने वाले टीयर है। तो LACRIMAL GLAND आप देख सकते हैं आंखों की में कहाँ पे ये प्रेजेंट होते हैं। तो आंखों की ANATOMY के अंदर ये यहाँ पे ये साइड आप LACRIMAL GLAND देख सकते हैं कि जो सीक्रेट करती है हमारे टीयर, कि यहाँ से जो है वो टीयर की जो हमारे आंखों के आंसू जो हम कहते हैं, तो ये LACRIMAL GLAND. फिर Intraocular pressure कि नॉर्मल आई प्रेशर कितना होता है, कि आंखों के अंदर भी प्रेशर होता है कि जो ये अंदर रहा जो Vitreous फ्लूइड है, एक्वियस ह्यूमर है, कि बिल्डअप ऑफ एक्वियस ह्यूमर, कि जो एक्वियस ह्यूमर ज़्यादा एक्सेस अमाउंट में जब प्रोड्यूस होता है तो वो आंखों के अंदर प्रेशर प्रोड्यूस करता है और वो होता है अराउंड 12 से लेकर 22 मिलीमीटर मर्क्यूरी। अगर ये आई प्रेशर 22 से ज़्यादा हो जाता है या फिर 21 से ज़्यादा होता है तो वो कंडीशन को हम कहते हैं ऑक्यूलर हाइपरटेंशन। और ऑक्यूलर हाइपरटेंशन जब होता है तो वो आगे जाके OPTIC NERVE को डैमेज करता है कि जो पीछे की ओर आई हुई है, जो हमने प्रॉपर ANATOMY में सीखा। और जब OPTIC NERVE डैमेज होती है तो उसके कारण आगे जाके पर्सन को ग्लूकोमा हो सकता है कि जिसके कारण पार्शियल और कंप्लीट ब्लाइंडनेस जो है वो हो सकती है, मतलब कि डिम VISION हो जाए, पार्शियल VISION लॉस हो जाए या फिर कंप्लीट VISION लॉस भी होती है ग्लूकोमा के अंदर, की जो है एक आई रिलेटेड डिसीज। फिर आई के डिसऑर्डर्स हम देखें तो नियर साइटेडनेस की जिसको हम कहते हैं मायोपिया, फार साइटनेस जिसको हम कहते हैं हाइपर, हाइपरोपिया कहते हैं, रिफ्रैक्टिव एरर्स होती है, age related macular degeneration, cataract होता है, मोतियाबिंद जो हम कहते हैं, डायबिटिक रेटिनोपैथी, ग्लूकोमा की जो डैमेज होता है OPTIC NERVE.
एम्ब्लायोपिया मतलब कि लेजी आई और स्ट्रेबिस्मस जिसको एलाइनमेंट प्रॉब्लम कहते हैं कि आंखों का ये जो एलाइनमेंट आप देखो तो एलाइनमेंट की जो प्रॉपर इस तरह से ये Iris और Pupil आप देखें तो कम्प्लीटली सेंटर में है, जिसके जगह है यहाँ पे देखिए ये ये साइड अलाइनमेंट है, यहाँ पे ये ये साइड आपको देखने को लगता कि जो अलाइनमेंट है उसके रिलेटेड प्रॉब्लम क्रिएट होता है। तो ये था हमारा detail lectures regarding anatomy and physiology regarding the eyes. आगे भी हम उसके जो कुछ डिटेल के जो रोड्स एंड कॉन के बारे में और ज़्यादा हम डिटेल में आगे जाके स्टडी करेंगे, एज वेल एज ये EYE DISORDERS की भी डिटेल में स्टडी करेंगे, जिसमें से ऑलरेडी ग्लोकोमा के ऊपर तो वीडियो लेक्चर अवेलेबल है, वो भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे सजेशंस के अंदर आई बटन पे आपको आएगा ऑप्शंस कि वहाँ पे भी आप वो लेक्चर देख सकेंगे और बाकी के भी लेक्चर्स हम आपके लिए ज़रूर से बनाएंगे regarding the eye disorders also. So lectures की जो पीपीटीज आपको PHARMAROCKS के ऐप ऊपर मिल जाएगी अफोर्डेबल प्राइस के अंदर, कि जहाँ पे आप एक्सेस कर सकते हैं हमारे lecture PDFs and PPTs. Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, यूज़ करिए PHARMAROCKS, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture. Good luck and all the best.